हेलो गाइज, हाव रिवाल, अल गूड, वेट, तो गाइज, आज से हम इलेक्टिक चार्ज एंड फील का लेक्चर नमबर वान स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके बाले में आज हम डिसकस करेंगे, कुछ हमारा इंट्रोडक्शन भी आज का होगा, तो चलिए स्टार्ट कर ट्वेल क्लास का पहली यूनिट के इस एलेक्ट्रोस्टेटिक्स, दिखिए चार्ज जो होता है, चार्ज, आप से भी ने चार्ज दुपारे पड़ा हो है, चार्ज, जो रेस्ट पे हो, चार्ज, एट्रेस्ट, चार्ज, एट्रेस्ट, तो स्वह हम बोलते हैं, इलेक्ट् और चार्ज, जब मोशन में हो, तो उसे हं क्याREE, क्या बोलते है एलेक्टो डाइनामिक्स जबशिफ र覺 क्र runs ये उसे मregन हमें, वहाट उसे मड ऐाना है, उसे में कोलेंगे, sach चार्ज, you have to know what is चार्ज, तो चार्ज क्या होता है, पहले हम उसके बारे में जाते ही करनी है, और वो हमा पहले पढ़ना है, तो चली शुरुआत करते हैं, चार्ज से, तो हम अपनी यात्रा चार्ज से प्रारम्ब करते हुए, तो नेक्स टॉपिक इस चार्ज, सबसे पहले आप उजे चार्ज को डिफाइन करेंगे, देखिए, चार्ज जनरली होता है, एक बात सबगे, आपने बच्पन में एक्सपेरिमेंट किया है, कि जब हम किसी अपने पैनों को बालों में रगड़ते हैं, तो उसके उपर एक चार्ज आ जाता है, यह तो आपने बच्पन मे हर किसी चेप्टर में मतलब छोटी क्लासे में आपने पढ़ा है, आपने यह भी देखा है कि चार्ज को बालों में रगड़ते हो, तो रेज को बिफाइन की तरफ लेके जाते हैं, और हमें पते क्यों करते हैं, क्योंकि उस पैन के ऊपर चार जा गया है, तो उसी तरह से आ कि आप इस तरह डिफाइन कर सकते हो, कि चार्ज is something, कि चार्ज कुछ तो है, is something, चार्ज कुछ है, something, possessed by a material, जिसको कौन possessed कर रहा है, एक material possessed कर रहा है, possessed by a material, which is, which is responsible for, responsible for, किस चीज लिए responsible होता है, electrostatics, electrostatic force of attraction, attraction or repulsion, यानि कि, जो आपने पैन को बालों में रगणा, और आपने देखा कि पैन के चारों तरह फिक force of attraction रगेट हो गया, उसका responsible कौन था, चार्ज था, तो इसको हम डिफाइन करेंगी, कि चार्ज is something, कि चार्ज कुछ तो है, possessed by a material, जिसको इक material possessed करता है, यानि, चार्ज को होता है, वो material में मिलेगा, space में कभी चार्ज था होना तरह नहीं आएगा, वो किशना किसी material आपको जो मिल सकता है, या air में भी हो सकता है, लेकिन वो gas molecules में हो सकता है, material which is responsible for electrostatic force of attraction, और repulsion, तो चार्ज होता है, इसके बाद एक चीज़ में आती है, that is law of electrostatics, that is law of electrostatics, और यह वो चीज़े जो बच्पन से, सभी ने बड़े प्यास से पढ़ी है, electrostatics, law of electrostatics, all of you know about, सब्सक्राब आब यह बताएंगे कि चार्ज कितने तरह के होते हैं, तो all of you know about that charge are of two types, हमारे पास जो है, दो तरह के चार्ज हम लेते हैं, एक आपका positive charge, और एक आपका negative charge, तो उसी से एक law of electrostatics शुटा था है, कि यह क्या बोलता है, कि जो light charges होते हैं, light charges repel each other, और, unlike charges attract each other, और, unlike charges attract each other, second is, unlike charges, unlike charges attract each other, और यह हो लिए है, वो कहते हैं, तो इसी तरह से चार्ज होगे, law of electrostatics आपने जान गई, इसके बाद, अब आज़ाती है, आपकी properties of charge, जब चार्ज के बार में डिसक्स करते हैं, तो और कुछ और डिसक्स करते हैं, इसके बार में कि चार्ज के प्रपर्टी क्या है, चार्ज क्या करता है, सुरी मैंने वीडियो को बैंग लेकर आप पॉसकर नोट कर सकते हैं, इसको, वीडियो को लेकर पॉसकर नोट कर सकते हैं, तो अधर इसी पे इस पे मैं आप से पूछता हूं, कि, अधर इसके, वीडियो को पर बताना बूर गया, वीडियो क्या है, यह ब्रांच ओफ फिजिक्स विच डिल इस तेडी ओफ चार्ज रेस्ट, आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, तो अधर इलेक्ट्रो यानि कि एलेक्ट्रॉन, और स्टैटिक्स यानि कि स्टेबल होना, यानि कि रेस्ट्पे रेना, यानि ब्रांच ऐफ फिजिक्स, ब्रांच ऐफ फिजीक्स, विच डील, विच डील विधी तेज़ एसिद ऍट्रॉन ऋ ओफ ज़ेर्ज आचपश चार्जिज एट रेस्पि यानि कि हम लोग चार्ज के रेस्ट पे आके कौन कौन से कि इसके अंदर ज़ो है जानगा लेए wouldina चेपे प्राहम को सफ़ेंगी है दूसरा आपको पता है वह वह अपुटेंशिल करें धिताए ActsРЕlt यह करें फिर ज्पते हैं फेसरा उसे वह चीजसे सोगते हैं इन चीजों के बारे माम इसके छेप्टर में सब्सक्राहन वीडियो को पॉस करके नोट कर सकते हैं इसको फिर मैं रब करूँगा चीज़ अब आता है एक सिंपल सी चीज़ अगर आप चार्च के बारे में जांगे उसके बाद हम बागी की चीज़ों पारे मिस्कास करते हैं प्रापर्टी करतेएं प्रापरटी आपको मिलती है जैसे conservation of charge conservation of charge number दूसरा quantization of charge quantization of charge और थर्ड है आपका conservation quantization additivity of charge additivity of charge देखिए डिफरेंट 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 डाम आपके सामने है और नाम से ही आपको property समझे माजाती बड़े आसानी से वह कैसे पहला business करेंगे conservation of charge conservation की दिख सिंपल चीज आप बच्पन से जानते हो क्या होती है charge can neither be created nor be destroyed conservation of charge तो चार्जब को ना तो उसकते है नमाइब इसको नर्स के रहे। थे समस्तर तो ये हो जाते है। उसे य। एस या हसकते हो कि तो कि तॉटल चार्ज वो तो चाँर्ज ओर ऐंड आइसोलेटर सस्टम हैनि that isolated system always the remains constant कि किसी बी इस्टंट पे हमेशा constant रहता है isolated system का Tell us isolated system देग आगया isolated system आपने वरण पड़ा है वचन से आसोलेटिटर सिße्ट्म को होता है कि जिस पर कोई बहारी हस्तक शेव ना हो कोई एक्सटरनल यह कोई भी परिशानी ना हो इंटर्णल चाहिए कुछ भी होता रहा है जैसे हम गहते हैं हो आइसोलेशन कर दिया कोरोना में किसी बंदे को हो आइसोलेशन कर दें तो हो माइसोलेशन का बतलग है कि अब वह हों के एक अकेला या कुछ भी है लेकिन बहार से कोई भी इंटरफेर professions नहीं होगा That is आइसोलेशन उस्टरह से आप रहे सकते हो कि कोई भी system हो कोई भी इसस इस सिस्टर में इस चूल में नान चेपा इक स्कूल में लेकिन बहार से कोई भी बंदा आ रहा है कोई बंदा जा रहा है वो इस external कहलाएगा otherwise school में teacher management और students चाहे कैसे पढ़ रहे हैं कैसे नहीं पढ़ रहे है activities चल रही है जो भी चल रही है वो आपका isolated कहलाता है is that clear to everyone तो यह होता है आपका isolated system अब आप मान लेते हैं को total charge को एक box है मेरे उपर इस box है मेरे पास उस box में मैंने charge को भरा हुआ है उस box में total charge मान लेते हैं 20 gg अ मैं उसको ना तो बहार से को चार्ज दे रहा हूँ ना अंदर से को चार्ज में दे रहा हूँ तो उस box में 20 gg charge है वो हमेशा constant ही बना रहेगा that says conservation of charge is that clear इसके बाद quantization of charge second is quantization of charge quantization of charge में क्या होता है quantization में quantize का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो अपने आप में fix value रखती हो जैसे माल लेते हैं मैं आपसे कहता हूँ बजया आरत से जाके pen खरीद के लाओ तो क्या pen fraction में खरीच सकते हो कि नहीं जी ढाई पैन दे दो मुझे भी भाइसा पॉनेतीन पैन देना नहीं हो सकता ना कैसे करोगे बताओ कैसे माहँगे भाइसा पॉनेतीन पैन देना बंदा आपसे यह जैसे कि महलव्ी कि बहुसी चीज और किलास में कितने बैचे बैटे नहीं में ही एक लिटर ह्री टै कर दो सकता है कि दो चार्पूंद उसकता हैं तो व़सकता है तो वह मुझे नहीं है ठीक है उसी तरह से चार्पूंद चार्ट इस monde और आपके चार्ज को अब आपको किसार जैसे मिना पैन लिया तो बेसिक्स कि पैन हो गया और पैन के गौनटाइज इस पर गरी दिख्ट तो चार्ज को होता है एलेक्ट्राइज इस तरह से बिटा है तो यह कहता है कि तो चार्ज तो चार्ज on any system any system is integral multiple of integral multiple of basic unit of charge और basic unit of charge हमने क्या रखा ता इस एलेक्ट्राइज तरह उसके इस में तो टोटल चार्ज है तो चार्ज है अब जिनकों इंटीजर के बारे में नहीं पाता है और वो समझ लेक्ट्र इंटीजर जो होता है वर्ड इंटीजर को हिंग्नियर बोला जाता है पून आम्ग यानि की पून प्लस अम्ग पून का मतलब होता है जी पूरा पूरा नंबर पूरा नंबर यानि वो नंबर जो अपने आप में complete हो जैसे आपका में इंटीजर में इसे रुगा जाता है को टेक्शन चार्ज और ऐसा ही एक्जिस्टेंस में रखा गया होता है चीग है क्लियर हुआ वीडियो को पॉस करके नोट करें तो क्वें उसके बब प्रक्राइशन चार्ज पेसा अग्लमेरिकल आपक्राइव कर लेंगे हो गया है हो गया गया डर्विट अब मैं रविट मैं आई रविट गाई ओक्रेंगे जैसे कुश्चन नहीं हम लेते हैं कॉनटाइशन अव चार्ज पे थी आपको फॉर्मला करता है वर्म आपके था इस तो क्वें इसे लेता हो की के चार्ज of 16 into 10 to the power 18 be given to a body क्या किसी body को 16 into 10 to the power 18 charge पुलाम charge दिया जा सकता है वीडियो को pause करके बट्राय करें very good वीडियो को pause करके बट्राय करें कर लिया कर लिया कर लिया कुछ कर दिखाना है हमें जीत जाना है चरी हो गया गया चरी आई तिक या सुर्ण आपको आंसर आगया होगा भी तर और वीडियो को pause में प्राय कर लेना solution जेखते हैं अब आपको given है क्यों की value given है that is 16 into 10 to the power 18 इतने ही पूला अब आपको बते हैं की formula होता है की q is equal to n into में e अगर n हमारा integer आजाए अगर n हमारा integer आजाए तो yes given दे सकते हैं और नहीं आता है तो no आजाए करते हैं तो 1 16 into 10 to the power 18 is equal to n into और चार्ज on electron होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 पूला अगर यह चीज आप यह आज ले चार्ज on electron होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 पूला यहां से n की value हमें निकाली है तो यह कितना हो जाएगा 16 into 10 to the power 18 upon 1.6 into 10 to the power minus 19 इसको लेख चाह सकते हो पर value हो जाएगा आपकी point अटाएंगे तो multiply by 10 इससे यह कट गया answer आजाएगा 10 to the power 19 plus 19 that is 10 to the power 38 a और यह अपने आपने इंपीजर है क्योंकि 10 की power जीव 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 लगा तो वह भी अपने आपने इंपीजर होगा तो answer आपका हो जाएगा yes ऐसा हो सकता है वीडियो को pause करके को इसको note कर ले फिर एक दूसरा question हम आपको देंगे कर लिया कर लिया कर लिया ओके एक question आपके सामने आपके whiteboard पे लिखा हुआ है जो computer screen question आपको दिखा रहे है यह question आपके सामने एक शाबाशी के लिए अगर आपने बड़ा आसान कुष्छन है simple formula आपको अप्लाया करना है calculate the charge करेड़ बाया था इतने electrons आपको 12.5 यानि कि आपको number of electrons given है that is 12.5 into 10 to the power 8 electrons और आपको calculate करना है क्या calculate करना है इसके उपर charge करना है वीडियो को pause करके try कर लें कलिया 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 कुछ कर बजरना है और हमें आगे ही आगे बढ़ना है चले start करते है तो आपको पते है एक formula होता है Q is equals to n into में 8 and आपके पास given है that is 12.5 into 10 to the power 8 into 1.6 into 10 to the power minus 19 इसको आप अब बढगा लग करेंगे तो पॉंट रटा तो यहां से 12.5 I mean मैं इसको पॉंट रटा की 125 इसको यहीं करता है पॉंट रटा दिया आप उंट रटा दिया आप उंट रटा दिया आपका क्या बच्छेगा 125 इसके रटा करेंगे तो दूस्वाइब तूस्वाच इस एड निवार्ट इस मत्तिशन अनट चालीस ओर ओर व्ओर शोलेवचार बीस नीव 2 थावजड इन्ट टैंन टूदी पावर 1 minus 19 minus 2 मैं कि 19 मैं से 8 ले तो माइनस कर 11 और तो माइनस 13 यह जनी कि 2000 x 10 to the power minus 13 फूलां और इसको और आसे रहे कि 2 into 10 to the power minus 10 फूला तो this will be the right answer. वीडियो को पॉस करने कर सकते हो लिख ले सकते हो, हो गया? एक और question लिखते हैं हम? Okay, एक question और आपके सामने computer screen पे कोई वेडियो को पाऊस करें करें को पॉज़िटीव यह कह रहा है कि How many electron would have to be removed from a copper penny to leave it with a positive charge of 10 to the power minus 7 कुलाम यहीं आख को किसी एक copper के बरतन से 10 की power minus 7 कुलाम positive charge छोड़ना है तो कितरी electron हमें वहां से निकालने पड़ेंगे तो कुशन को युख वेडियो पॉस्ट करें वीडियो कोई बार बड़ा सान कोशन है कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगे आप लोगों करिए इसका क्या करना है अब अब इसका क्या करना है अब इतना पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर छोड़ना है यानिकि इतने चार्ज के लेक्ट्रोंस बार रहेंगे इसका मतलब आपको जो Q की वैल्यू के बार है वो 10 to the power minus 7 दो आदे वो आपको इतना चार्ज पॉजिटिव चोड़ना है आपको इतना पॉजिटिव चार्ज छोड़ना है यानिकि इतना नेटिव चार्ज हम भार निका लेंगे तभी कि यह फॉजिटिव चूटे था क्योंकि न्यूट्रल है हम आपको जाएगा यहां पर क्या प्रिट करके एंड की वैल्यू कि इतने आपको इतना है क्यों कितना है 10 to the power minus 7 upon 1.6 into 10 to the power minus 19 अब जो कटता है इसको काट लो 1 by 1.6 into 10 to the power minus 7 यह ओपर प्लस का हो जाएगा 19-7 कितना बच गए 12 इतना बच जाता है आपको और 1 by 1.6 डिवैड आप करेंगे तो आप कांसर आ जाएगा यह 62.6.25 यह आप कांसर आ जाता है 6.25 into 10 to the power 11 पुला इतने हिक्टॉंस नमबर फ्रेक्टॉंस पूचे गए न तो यह इसका अंसर आ जाता है नोट करने पर नोट करने है तो पर एकोल कॉस्चिन हम उठा लेते हैं थोड़ा सा प्रेक्टिस अबर इच्छी हो जानी है करें हैं कि व्य गाइस में हो गया हो गया हो गया ओके वाज़ाओं यह एक कुश्चिन आपके सामने ब्रॉड़ पर इसको जबर ट्रय करें उसमें कितना जो है चार्ज होगा याए पॉस्टिव चार्ज है जता जिलो ano positive नेगटिव जो तहए चार्ज सिर्डेचा अंदर पॉस्टिव ही होगा तो भो पॉस्टिव चार्ज कितना होगा वीडियो को pause कर करके ट्राय करें एक बार कर लिया कर लिया क्या, I think कर लिया होगा अब तक, करें स्टार्ट, करें स्टार्ट, हमारे पास जब मोल में वैलियो आ जाए, तो मोल का मतलब है एक मोल में आपके मोलकुलों मोलकीलों में है तो तो टोल नमेर पार्टिकल्स की बंगे स्टैंगे स्टैंच करें को निये 6.02 आपका क्या होता है that is your avogadron number इतने जो है पार्टिकल्स होगे अब एक hydrogen gas के पास एक proton होता है जो है यह दो हाइड्रोजन का of h2 molecule contains two protons slash electrons ने proton है अक्ता देन total number of protons कितनो हो जाते है हमारे पास तो इंटो 2 इंटो 6.023 इंटो 10 to the power 23 0.02 दो 0.02 दो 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 कि इंट तब 2 जिए तक लिए ताम इसको टे है तो 6.022 इंटो 10 to the power 23 आपको क्या जाएगा that value is 10 आपको क्या चाहिए आपको चाहिए कि किकने कुलाम of mega कुलाम चार्ज है तो q is equal to n इंटो में e आपका 4 इंटो 6.02 इंटो 10 to the power 23 इंटो 1.6 इंटो 10 to the power minus 19 कुलाम यहां से कुछ करता है तो काट देंगे नहीं करता है तो इंटो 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 6.02 इंटो 10 to the power 23 19 यानिक आपको चाहिए प्लस के तो इंटो में 4 आप इसका में 6.4 इंटो में 6.02 तो यह मैं जाता है जीरो पॉइंट 3 8 5 3 क्यागुलेटर से कर सकते हो इसको मैं जब पूरा सब्सक्राइब करता हूं तो यहां पाइजागा 0.3853 इंटो 10 to the power 6 यानिकि 0.3853 और 6 आपको आपको इंटो इतने ही महा पूलाओ तो this is the answer for the question तो इस तरह की question आपके जो है quantization of charge से पूछे जाते हैं फिर आप काम ले लेते हैं conservation जो next topic है हमने quantization of charge पढ़ लिया हमने additivity of charge पढ़ लिया conservation of charge पढ़ लिया next is additivity of charge तो वीडियो को pause करके note कर लें रिमर पकरने जारह मैं रहा हूं ठीक, next is हमने एक कॉंटाइशन पढ़ लिया, conservation में पढ़ लिया, total charge, obvious image constant, हमने कॉंटाइशन पढ़ लिया, इसकी फिर अब इसकी जो third property है, that is, additivity of charge, that is, additivity of charge, additivity of charge, एक और देंता हूं, camera में सारा कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ एक दम सही आ रहा है, additivity of charge, अब देखे, additivity of charge में क्या करना होता है हमें, कि charge जो होता है, total charge on any system is equals to the sum of the individual charge, ठीक है, यानि कि total charge होता है, simple, total charge on any system, on any system is equal to the, is equal to the algebraic sum of all individual charges, अब ये बात जरत ध्यान से समझे हो, जो algebraic का मत लख्या होता है, दो बटा physics में आपके दो तरह के summation मिलते हैं, एक आपका होता है algebraic sum, और दूसरा होता है vector sum, ठीक है, एनिकर आपको जो sum आपके बार इंबात करेंगे, तो दो तरह के मिलेंगे, ये वोंगे algebraic, और दूसरा होता है आपका vector sum, वैसे आपने ये पढ़ाई हुआ है, कि algebraic sum का जो product आता है, वो आपका scalar आता है, vector sum में आपका vector लिया जाता है, अब इनको समय में देखो, माल लेते हैं, मैं आपसे कहता हूँ, कि यह यहां ही block है, और इस block पे, मैंने एक तो force लगाया है, यहां से इधर 10 newton का, और एक force मैंने इधर से यहां लगाया, माल लेते हैं 2 newton, और मैं आपसे कहता हूँ, बैटा, total force कितना है, यह block है, फोल भी block है, तो मैंने यहां से 10 newton का force लगाया, और यहां से 2 newton का force लगाया, और मैं कहता हूँ, बैच्छा मैं बताओ कि total force कितना है, आप क्या कहेंगे से, total force लगा 10 minus 2 is equal to 8, 8 newton, अई हमने 12 क्यों भूला, हमने 12 क्यों है, क्यों कि हमने पता है कि forces की कोई ना कोई direction होती है, और direction होती है, तो उस direction के according हमें उसका net result निकालना होता है, जो effective निकलेगा, बज़र से निकलेगा, अगर से मैं आपसे चलो, आप total map कह सकते हो, सर्वारा अभी हो सकता है, बट effective में अगर बोलते हैं अगर बोलोगे तो 10-2 A-N effective result X अब मैं आपसे कहता हूं कि एक थैली लागे में आपको दे दी और मैं कहता हूं कि वहां बहुत सारे से पड़े हुए और आप किनो तो क्या है ऐसे किनो गई एक से पाँ मूँ इधर है एक से अधर है तो तो दोनों और न वापसे एंसलाओ और ऐसा कर सकते हो नहीं गर सकते नहीं तो आप उसको कैसा करोगे आप उसमें यह देखोगे कि टोटल से तो ने हैं से जो additivity of charge बोलता है, कि सारा जो charge होता है, वो algebrically add हो जाता है, 1,2,3,4,5,6,7,8 time to long charge यहां ठीक, तो उस तरह से बोलता है, यानि इसमें कर आप निकालेंगे, तो टोटल charge है, q is equals to q1 plus q2 plus q3 plus q4 up to so on, this is your additivity of charge. अब चार्ज की property आपने पढ़ ली, चार्ज की क्या क्या basic properties हैं, जिने आपके आती हैं, इसको note कर सकते हो आप वीडियो को पॉस्स कर दिया, otherwise I am going to rub it, next is way of charge, आप किसी body को किन किन तरीके से charges charge करते हो, next is way of charge, आप body को किन तरह से charge करते हो, तो इसमें आपके तीन है, number one, जो आप पच्पन से बढ़ते आ रहे हो, charging by friction, friction एक rubbing करके, rubbing कर सकते हो आप इसको, number second, charging by conduction and number third, charging by induction, charging by friction, charging by friction, आपने बच्पन से बढ़ा है कि हम ग्लास, रगड़ते हैं, पॉस्टिव हो जाता है, एक नेगटिव हो जाता है, तो यह बच्पन की चीज़ें, इसको मैं जादे एक्स्प्रेम भी करूँ है, क्योंकि आप जो जानते हो अची तरह से, charging by conduction, अब charging by conduction क्या होता है, कि मालने पर यह कोई body है, कोई body है, और यह कोई body है, अचार्ज body, अचार्ज body, बड़ी बड़ी बड़ी, बड़ी A पे 10, पुलाउं चार्ज, मैंने क्या क इसको मैं तरहूंगे तो, तो इन दों में पर क्या होगा, 55Colam Charged distributed हो जाएगा, तो इसके हम होते है, चार्ज बड़ी कोई टच कराना होता है, और तोटल चार्ज इसका, तोमने पर distributed हो जाते है, चलिए रहो है सबीके, चलिए, अब महां रहते है, मैंने एक body यह है, मिरी आपस में तच कराएगे, आपस में तच कराएगे, एक 10 पूला और मैनस 2 पूला, बताएगे, find net charge on A and B, ये body A, ये body B, क्या होगा net charge, सिंपर, अभी जब पहले दोनों अलग-अलग थी, ये दो अलग-अलग system हुआ करते थे, अभी एक system अलग, एक system अलग, अब ये दोनों आपस में मैच करें, मिल गें, तो अब ये पूरा एक system बने गया, अब हमें कहता होता है, ओ system का overall charge निकालना होता है, क्योंकि total charge on A system is equal to the sum of the individual charges, additivity of charge के हुजासे, तो यहां के पर जाएगा 10-2, तो ये एक कूलाम, अब total charge 1 कूलाम, अब इन गॉर्णों के अलग करेंगे, तो बराबर कूलाम गॉर्णों पर चार्ज डिस्ट्रिब्यूट हो जाता है, तो यह आप हो जाएगा 4 कूलाम और 4 कूलाम, ठीक, एक question order देख लिए जिएसमें, कि माल लेते हैं, अब स्वाली, note तो कर लिया होगा थी, पीछे वीडियो बैक करके, आप note कर सकते हैं, इसको, वीडियो बैक कर लेते हैं, इसको पॉस करके, अब जैसे question मैं यह देख तो हमाल लेते हैं, कि suppose, a body, a body A, have charge, have charge, have charge 20 कूलाम, and another body, another body, we, have charge, have charge, ले लेते हैं, 4 कूलाम, minus 4 कूलाम रेते हैं, and a third body, a third body, see, third body is see, which is uncharged, which is, which is uncharged, which is uncharged, uncharged, the third body is see, उसको हमने uncharged रखा गया, and brought in contact, brought in contact, brought in contact, brought in contact with a, with a, उनको contact लेके आया गया, with a, and then with b, with a and then with b, उसको a से correct किया गया, फिर b से correct किया, and taken it away, इसको हम क्या करके गए, taken it away, इसको हम दूर लेके चड़े गए, then find, find net charge, net charge on a and b, अब आपको a और b पे net charge बताना है क्या होगा, question आपके सामने board पे है, एक बार वीडियो को pause करके जुको try करें, वीडियो को pause करके को try करें, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, okay, चलिए, मैं सूर करता हूँ, solution देखिए, मेरे कहां से बहुत बच्चों का हो गया होगा, तो यह कह रहा है कि 20 कूलाम चार्ज है, another body we have charge minus 4 कूलाम, मतलब कि एक body a है और जिसपे 20 कूलाम का चार्ज है, और दूसरी body b है जिसपे minus 4 कूलाम चार्ज है, और एक तीसरी body है, जो की uncharged है, अब इसको पहले इसके साथ लेकर आगया b से, a से, जब a पर लेकर आएंगे अनचार्ज body को तो देखो 20 कूलाम चार्ज है, टोटल सिस्टम पर 20 हो गया, जब टोटल सिस्टम पर 20 हो गया, तो 10 यहां चला जाँगा, अब आमने क्या करा है, इसको अलग अलग लिए, यह अब c को लिए cám b के terचे, अब b के terचे में अब 24 पहले से시 था, टेन इसने दे दिया, total हो गाएपा कतेना 6 अभ इसके बीफार अलग अलग करनेगे कितना बचेना 33 गूदां, तो इस तरह से आपक頭 जो 3 συν मैं 3,33 ng को चार्ज घंगा तो इस नेट चार्जर औं, EMP करका पोचेंके था तो ए पर उस ने चार्ज कितना है, 10 10 vezche Star है धिर, वी नहीं, थीद है, वंचर्जिंग वाय INDUCTION by cheesecake in reduction, तो तो दीक्षिन दीक्षिन यह रहना है और उन-चर्जग बोड़ी की तरिक्षिन, जिसे अधर जूर.. जिस दूरूसर है कि टूर। बहुते के लाएक है। charging by induction, charging by induction, charging by induction में क्या है, देखिए, यह बाद रहते हैं, आपकी कोई body A है, जो की uncharged है, और यह आपकी कोई body B है, जो इस पर positive charge है, जो की uncharged है, और यह बादी B है, जो positive charge है, ठीक, अब होगा क्या, इसको तोड़ा राइड राइड सुना रहते हैं, तोड़ा अच्छा समधी रस्टूर सा, रस्टूर ही बना रहते हैं हमें, और यह आपके होगे, कुछ समय बाद होगा क्या, कुछ टाइम बाद, इसके एक त positive charge होगा, और दूसे तरफ आपका यह positive charge generate हो जाएगा, जीक, अब हमने क्या किया, एक और uncharged body दी, और उसको हमने इससे touch करा दिए, अब जैसे यह है, आपका charge body, इधर आपका है negative, और जो हम uncharged body को इससे touch करा देंगे, तो इधर आपका क्या बेंच है, बहुत से, कभी-कभी आपका इसको और भी दे सकते है, आप अफ्यक्षिक में धर इसके अब आपके मैं फ़ेला करते ही, यह आपकी negative channel हैईगी, देख है यह बार आपका positive charge है, और यह आपकी negative charging इक गूए थैज और यह आपका हो गया और चार्ज बोड़ी इस तरह से आपने एक अंचार्ज बोड़ी को पाई कंडक्शन चार्ज कर दिया इक कंसेप्म और आप फ़से चार्ज गरनड इसे एक्त बात इक अजर्ज कसे बीचंद आगापकरों एक पाणा है इलेक्ट्रॉन को जब आप किसी चार्ज बाणी के पास नज्ञाते है और इस पर तो होगा क्या यह पॉस्टिव चार्ज इस एलेक्ट्रोन को तो अपनी तरह अट्रैट करेगा और इस पर एक फोर्स लगाएगा इस तरफ जो कि Q इंडर में E की बराव होता है जो आगे पड़ेगे तब थोड़ी दिर बद क्या होगा यह फ्री एलेक्ट्रोन तो इस तरह से हमारे पास चार्जिंग बाय इंडक्शन होता है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही करेंगे नेक्स्ट में डिसकस करेंगे कllä लौ K आपका कूलां का लो कूलां के लौ के बारे सारे चीज़े डिसकस करेंगे कूलां कि वेक्र फार्म जो आपके होते हैं का है कूलां कaltung की कूलां के स्था से unboxing का हैं और कैसे कैसे बढ़िया बढ़िया कोशन को सब्सक्राइब ही करेंगे तो आगे के लिए और अपने मेहनत करते रहें गाइस पढ़ाई करते रहें पढ़ाई मत छोड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है ओके तो थैंक्स पूर अफ यू